दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की पहली खबर, दिवाली व छठ पूजा पर बिहार आने वालों की होगी कोरोना जांच, लगेगी वैक्सीन, सीएम नीतीश ने स्वास्थ्य विभाग को दिया निर्देश। जी हां, दीपावली और महापर्व छठ पर देश के अन्य राज्यों से बिहार आने वालों की आरटीपीसीआर कोरोना जांच और टीकाकरण अनिवार्य रूप से कराया जाएगा। प्रचार प्रसार के माध्यम से आने वाले लोगों को बताया जाएगा कि अगर उन्होंने टीका ले लिया है या आरटीपीसीआर जांच करवाई है तो उसका प्रमाण पत्र अपने साथ जरूर रखें। शनिवार को स्वास्थ्य विभाग की समीक्षा बैठक में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस बाबत अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिए हैं। अगली बड़ी खबर, आधार नहीं है फिर भी होगा टीकाकरण, सीएम का स्वास्थ्य विभाग को निर्देश, 18 से 20 अक्टूबर तक डोर टू डोर वैक्सीनेशन अभियान। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शनिवार को एक अन्य मार्ग में स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे और स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के साथ कोरोना के हालात पर समीक्षा बैठक की। बैठक में मुख्यमंत्री ने आने वाले त्योहार के मद्देनजर टीकाकरण रफ्तार तेज करने और कोरोना संक्रमण के प्रसार को लेकर सतर्कता बरतने के निर्देश दिए। उन्होंने निर्देश दिया है कि कोरोना वैक्सीन के दूसरे डोज के लिए 18 से 20 अक्टूबर तक स्वास्थ्य विभाग डोर टू डोर अभियान चलाएगा। साथ ही मुख्यमंत्री ने कोरोना टीकाकरण को लेकर आधार की बाधा को खत्म करने का निर्देश दिया है। सीएम ने स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को निर्देश दिया है कि वो वैसे लोगों का भी टीकाकरण सुनिश्चित करे जो अब तक आधार नहीं होने की वजह से वैक्सीन नहीं ले पा रहे हैं। सीएम ने कहा कि जिन लोगों का आधार नहीं है उनका किसी दूसरे पहचान पत्र के आधार पर टीकाकरण कराए और उनका आधार कार्ड भी अवश्य बनवाए। अगली बड़ी खबर, बिहार में पहली बार डीजल का दाम सौ रुपये के पार, पेट्रोल और महंगा हुआ। जी हाँ, पेट्रोल और डीजल के मूल्य में वृद्धि का सिलसिला जारी है। बिहार में पहली बार डीजल का मूल्य सौ रुपये प्रति लीटर को पार कर गया है। तेरह अक्टूबर को डीजल का मूल्य निन्यानवे दशमलव छियासी रुपये लीटर था। चौदह अक्टूबर को यह छत्तीस पैसे प्रति लीटर बढ़कर सौ दशमलव बाईस रुपये पर पहुंच गया है। इसी तरह शुक्रवार को डीजल का मूल्य पैंतीस पैसे और वृद्धि के साथ सौ दशमलव संतानवे रुपये प्रति लीटर पर पहुंच गया। इसी तरह पेट्रोल का मूल्य तेरह अक्टूबर को एक सौ सात दशमलव पचपन रुपये पर था, वहीं चौदह अक्टूबर को यह चालीस पैसे बढ़कर एक सौ आठ दशमलव पंद्रह रुपये पर पहुंच गया। शुक्रवार को यह चालीस पैसे की वृद्धि के साथ एक सौ आठ दशमलव पचपन रुपये पर पहुंच गया है। बिहार पंचायत चुनाव के चौथे चरण में लागू होगा नया नियम, बायोमेट्रिक में बताया फर्जी तो जाना होगा जेल। जी हां, बिहार पंचायत चुनाव के तीसरे चरण का मतदान समाप्त हो चुका है। अब 20 अक्टूबर को होने वाले चौथे चरण के मतदान की तैयारी की जा रही है। बिहार राज्य निर्वाचन आयोग चुनाव में किसी तरह की गड़बड़ी न हो, इसके लिए हर संभव प्रयास कर रही है। इसी क्रम में बोगस वोटिंग को रोकने के लिए आयोग चौथे चरण से नए नियम को लागू करने जा रहा है।
जिसके तहत फर्जी वोट करने वालों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की जाएगी। इस बार चुनाव आयोग ने बायोमेट्रिक सत्यापन की व्यवस्था की है। इस व्यवस्था के तहत जो भी व्यक्ति मतदान केंद्र पर मतदान करने जाएगा, उसका बायोमेट्रिक सत्यापन किया जाएगा। चौथे चरण से जो भी व्यक्ति बायोमेट्रिक सत्यापन में गलत साबित होगा, उस पर कानूनी कार्रवाई होगी और आरोपी को जेल भी जाना पड़ सकता है। बड़ी खबर, उपचुनाव में तेज प्रताप ने किया खेला, कुशेश्वर स्थान से कांग्रेस को करेंगे समर्थन, तारापुर में आरजेडी के साथ लालू के बड़े बेटा। जी हां, लालू के बड़े लाल तेज प्रताप ने अब आरजेडी में तेजस्वी के आमने सामने मोर्चा खोल दिया है। वे तारापुर में आरजेडी के उम्मीदवार अरुण कुमार शाह को अपना समर्थन देंगे, लेकिन कुशेश्वर स्थान में कांग्रेस के प्रत्याशी अतिरेक कुमार को समर्थन देंगे। छात्र जनशक्ति परिषद के लेटर के जरिए शनिवार को यह जानकारी दी गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार में उपचुनाव से पहले चार प्रत्याशियों ने वापस लिया नाम, कुशेश्वर स्थान में एक व तारापुर में तीन हटे। जी हां, बिहार विधानसभा के दो सीटों के लिए हो रहे उपचुनाव में प्रत्याशियों के नाम वापस लेने की तिथि शनिवार को समाप्त हो गई। कुशेश्वर स्थान विधानसभा क्षेत्र से एक निर्दलीय प्रत्याशी विजय कुमार राम ने अपना नाम वापस लेकर चुनाव मैदान से हट गए हैं। अब यहां से सिर्फ आठ प्रत्याशी मैदान में रह गए हैं। उधर तारापुर विधानसभा क्षेत्र से तीन प्रत्याशियों ने नाम वापस लिया है। इसमें बिहार जस्टिस पार्टी के मोहम्मद जसीम, निर्दलीय संजय कुमार और धर्मेंद्र कुमार चुनाव मैदान से बाहर हो गए हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार उपचुनाव में पप्पू यादव के सामने होगी पत्नी रंजीत रंजन, कांग्रेस के पर्यवेक्षकों का किया ऐलान। जी हां, बिहार विधानसभा की दो सीटों के लिए हो रहे चुनाव के लिए कांग्रेस ने दो पर्यवेक्षकों की नियुक्ति है। पार्टी की पूर्व सांसद रंजीत रंजन को कुशेश्वर स्थान विधानसभा सीट के लिए, जबकि राहुल गांधी की कोर टीम के सदस्य चंदन यादव को तारापुर विधानसभा सीट का पर्यवेक्षक बनाया गया है। पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिए हैं। रंजीत कुशेश्वर स्थान में कांग्रेस प्रत्याशी अतिरिक्त के लिए वोट मांगेंगे तो उनके पति पूर्व सांसद पप्पू यादव अपनी पार्टी जाप के योगी चौपाल के लिए प्रचार करेंगे। इससे साफ हो गया कि पति और पत्नी के बीच सीधी टक्कर होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में फिर बारिश का खतरा, मौसम विभाग ने कई जिलों के लिए जारी किया अलर्ट। जी हां, बिहार में मौसम का मिजाज एक बार फिर से बदलने वाला, इसका असर रविवार को देखने को मिल सकता है। रविवार को राज्य के कुछ हिस्सों में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश के साथ ही वज्रपात और बिजली चमकने की घटनाएं हो सकती है। रविवार को इसके असर में इजाफा होगा। सोमवार को राज्य के कई हिस्सों में तेज बारिश होने का पूर्वानुमान है। यह पूर्वानुमान मौसम विज्ञान विभाग के दिल्ली स्थित केंद्र से शुक्रवार की शाम को जारी किया गया है। इसमें 17 से 19 अक्टूबर के बीच बिहार में बारिश होने की इसकी तीव्रता लगातार बढ़ने का अनुमान जताया गया है। इस अवधि के लिए राष्ट्रीय पूर्वानुमान में बिहार के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। उत्तर पश्चिम एवं दक्षिण पश्चिम बिहार के जिलों में अठारह और 19 अक्टूबर को, जबकि दक्षिण मध्य बिहार के जिलों में 19 अक्टूबर को तेज बारिश के आसार है।
अगली बड़ी खबर, दिल्ली एनसीआर की तर्ज पर विकसित किया जाएगा पटना। एजेंसी चयन के लिए सत्रह को खुलेगी निविदा। जी हाँ, पटना महानगर क्षेत्र के करीब ग्यारह सौ सड़सठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र के सर्वे प्लानिंग के ज़रिए एजेंसी की खोज शुरू हो गई है। सब कुछ ठीक ठाक रहा तो अगले माह नवंबर तक एजेंसी का चयन कर लिया जाएगा। आपको बता दें कि पटना महानगर क्षेत्र को दिल्ली एनसीआर के तर्ज पर विकसित किया जाना है। जिस तरह दिल्ली के आसपास के इलाकों को विकसित कर राजधानी पर आबादी का दबाव कम किया गया है, वैसा ही पटना में करने की योजना है। अभी पटना के आसपास विकास तो रहा, मगर वह सुनिश्चित ढंग से नहीं हो पा रहा है। एजेंसी का काम यही होगा कि सर्वे के दौरान महानगर क्षेत्र की भूमि के इस्तेमाल, रोज़गार, बाज़ार, व्यवसाय, परिवहन आदि को लेकर जगह चिन्हित की जाएगी। पटना शहर पर आबादी का दबाव कम करने के लिए मास्टर प्लान 2031 में पाँच सैटेलाइट टाउन बनाने की भी योजना है। बिहाटा, नौबतपुर, पुनपुन, पतवा और खुसरूपुर में इसके निर्माण का प्रस्ताव है। बड़ी खबर, आरा के अर्नव ने किया कमाल, आईआईटी जेई एडवांस में देश भर में हासिल किया नौवां स्थान। जी हाँ, जेई एडवांस में आरा के अर्नव आदित्य सिंह ने कमाल करके दिखाया है। अर्नव आदित्य सिंह ने इस परीक्षा में पूरे देश में नौवां स्थान हासिल कर घर परिवार का नाम रोशन किया है। आपको बता दें कि बिहार के भोजपुर ज़िले के शाहपुर थाना क्षेत्र के ईश्वरपुर गाँव के रहने वाले कंप्यूटर इंजीनियर सियाराम सिंह के बड़े बेटे अर्नव आदित्य सिंह ने जेई एडवांस की परीक्षा में देश भर में नौवां स्थान प्राप्त किया है। बड़ी खबर, बिहार बोर्ड ने मैट्रिक सेंटम एग्जाम की जारी कर दी है तिथि, नहीं शामिल होने वालों को दिए ये सख्त निर्देश। जी हाँ, बिहार के परीक्षार्थियों के लिए अच्छी खबर है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने सेंटअप जाँच परीक्षा की तारीख का ऐलान कर दिया है। बिहार में 12 नवंबर से मैट्रिक की सेंटअप जाँच परीक्षा आयोजित होगी। साल 2022 के मैट्रिक परीक्षा में शामिल होने वाले परीक्षार्थी इस जाँच परीक्षा में बैठेंगे। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने सभी डीओ को निर्देश जारी कर दिया है। इस सेंटअप जाँच परीक्षा में नियमित और स्वतंत्र कोटि के परीक्षार्थी शामिल होंगे। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने सभी डीओ को सात से नौ नवंबर तक प्रश्न पत्र एवं कॉपी उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यानी बिहार बोर्ड ने सभी परीक्षार्थियों के लिए सेंटअप जाँच परीक्षा देना अनिवार्य कर दिया है। जो परीक्षार्थी सेंटअप जाँच परीक्षा में शामिल नहीं होंगे, उन्हें मैट्रिक 2022 के मुख्य परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं मिलेगी। बड़ी खबर 17 अक्टूबर को बिहार, उत्तर प्रदेश सहित चार राज्य बंद। लखीमपुर हिंसा के विरोध में माओवादियों ने बंद का किया ऐलान। जी हाँ, लखीमपुर खीरी हिंसा की घटना के विरोध में माओवादियों ने 17 अक्टूबर को बिहार, उत्तर प्रदेश सहित चार राज्यों को बंद करने का ऐलान किया है। माओवादियों ने लखीमपुर खीरी की घटना को नरसंहार करार देते हुए बिहार में चल रहे पंचायत चुनाव का बहिष्कार करने का आह्वान किया है। जगह जगह पोस्टर लगाकर माओवादियों द्वारा बंद को सफल बनाने की अपील की जा रही है। माओवादियों के बंद के ऐलान के बाद पुलिस व अर्धसैनिक बल अलर्ट मोड पर है। पोस्ट में यह लिखा गया है कि लखीमपुर खीरी नरसंहार के खिलाफ 17 अक्टूबर को आहूत बिहार, झारखंड, उत्तरी छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश बंद को सफल बनाए। बंद को सफल बनाने के लिए स्वतंत्र पहल कदमी के साथ व्यापक संख्या में महिला, पुरुष, छात्र, नौजवान आगे आए। लखीमपुर खीरी नरसंहार पर विचार करें, फैसला ले, आंदोलन को और धारदार बनाए। अगली बड़ी खबर, आईएएस टॉपर शुभम कुमार देंगे सफलता के टिप्स। रविवार को पटना में सेमिनार का है आयोजन। जी हां, IAS topper Shubham Kumar civil services की तैयारी कर रहे छात्र छात्राओं को सफलता के टिप्स बताने वाले हैं। आज वे राजधानी पटना में बताएंगे कि क्या रणनीति अपनाएं जो सिविल सेवा की परीक्षा में सफलता हासिल हो सके। पटना के दारोगा प्रसाद राय सभागार में रविवार यानी आज 17 अक्टूबर को एक ओपन सेमिनार का आयोजन किया जाना है। यह सेमिनार 10 बजे से शुरू होगा। इनमें सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे छात्र छात्राएं भाग ले सकते हैं। आपको बता दें कि सेमिनार में शुभम कुमार के साथ प्रवीण कुमार जिनका रैंक सात है, उत्कर्ष कुमार जिनका रैंक पचपन है, आशीष कुमार जिनका रैंक 226, अमित रंजन जिनका रैंक 431 एवं जया सिन्हा जिनका रैंक पाँच सौ सत्ताईस प्रतिभागियों को संबोधित करेंगे। इन सभी ने शुभम कुमार के साथ यूपीएससी की परीक्षा में सफलता हासिल किया है। ये लोग सिविल सर्विसेज परीक्षा से जुड़ी तमाम बारीकियों, कठिनाइयों और चुनौतियों के सवाल पर सेमिनार में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों को से बात करेंगे। और अंत की बड़ी खबर, पटना जंक्शन पर अब रिटायरिंग रूम की सुविधा शुरू। जी हां, पूर्व मध्य रेल की ओर से यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए पटना जंक्शन पर लगभग 26 माह बाद रिटायरिंग रूम की सुविधा शुरू कर दी गई है। रेलवे का दावा है कि कम पैसे में यात्रियों को अत्याधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित सुपर डिलक्स कमरे उपलब्ध कराए जा रहे हैं। सुपर डिलक्स कमरे किसी भी बड़े होटल के सूट की तरह उपलब्ध होगा। इसमें अत्याधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित बड़ा कमरा तो होगा ही, एक ड्रेसिंग रूम व बालकनी के साथ ही अत्याधुनिक शौचालय भी होगा। इसके लिए यात्रियों को 24 घंटे के लिए मात्र सोलह सौ रुपये देने होंगे। अन्य होटलों की तरह अठारह फीसदी जीएसटी अलग से देना होगा। विजयादशमी के दिन से ही इसकी ऑफलाइन बुकिंग शुरू कर दी गई है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार के कौन-कौन से जिले में एक लीटर डीजल का दाम सौ रुपये के पार चला गया है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।